HARISHANKar PARSAI हिंदी के प्रसिद्ध लेखक और व्यंग्यकार हैं। उनका जन्म जमानी होशंगाबाद, मध्य प्रदेश में हुआ था और वो हिंदी के पहले रचनाकार हैं जिन्होंने व्यंग को विधा का दर्जा दिलाया। और आज उन्हीं का लिखा एक व्यंग्य भगत की गत हम आपको सुनाने जा रहे हैं। उस दिन जब भगत जी की मौत हुई थी तब हमने कहा था कि भगत जी स्वर्गवासी हो गए, पर अभी अभी मुझे मालूम हुआ कि भगत जी स्वर्गवासी नहीं, नरकवासी हुए हैं। मैं कहूं तो किसी को इस पर भरोसा नहीं होगा, पर सच यही है कि उन्हें नरक में डाल दिया गया है और उन पर ऐसे जघन्य पापों के आरोप लगाए गए हैं कि निकट भविष्य में उनके नरक से छूटने की कोई आशा नहीं है। अब हम उनके आत्मा की शांति की प्रार्थना करें भी तो भी कुछ नहीं होने वाला। बड़ी से बड़ी शोक सभा भी उन्हें नरक से नहीं निकाल सकती। सारा मोहल्ला अभी तक याद करता है कि भगत जी मंदिर में आधी रात तक भजन करते थे। हर दो तीन दिनों में वो किसी समर्थ श्रद्धालु से हर दो तीन दिनों में वो किसी समर्थ श्रद्धालु से मंदिर में लाउड स्पीकर लगवा देते और उस पर अपनी मंडली समेत भजन करते। पर्व पर तो चौबीसों घंटे लाउड स्पीकर पर अखंड कीर्तन हुआ करता था। एक दो बार मोहल्ले वालों ने इस अखंड कोलाहल का विरोध किया तो भगत जी ने भक्तों की भीड़ जमा कर ली और दंगा करने पर उतारू हो गए। वो भगवान के लाउड स्पीकर पर प्राण देने और प्राण लेने पर तुल गए थे। ऐसे ईश्वर भक्त जिन्होंने अरबों बार भगवान का नाम लिया, नरक में भेजे गए और अजामिल जिसने एक बार भूल से भगवान का नाम ले लिया था, अभी भी स्वर्ग के मजे लूट रहा है। अंधेर कहाँ नहीं है। भगत जी बड़े विश्वास से उस लोक में पहुंचे थे। बड़ी देर तक यहां वहां घूमकर देखते रहे। फिर एक फाटक पर पहुंचकर चौकीदार से पूछा, स्वर्ग का प्रवेश द्वार यही है ना? चौकीदार ने कहा, हाँ यही है। वे आगे बढ़ने लगे तो चौकीदार ने उन्हें रोक दिया। प्रवेश पत्र यानी टिकट दिखाइए पहले। भगत जी को क्रोध आ गया। बोले, मुझे भी टिकट लगेगा यहां? मैंने कभी टिकट नहीं लिया। सिनेमा मैं बिना टिकट देखता था और रेल में भी बिना टिकट बैठता था। किसी ने भी आज तक मुझसे टिकट नहीं मांगा। अब यहां स्वर्ग में टिकट मांगते हो? मुझे जानते हो? मैं भगत जी हूं। चौकीदार ने शांति से कहा, होंगे, पर मैं बिना टिकट के जाने नहीं दूंगा। आप पहले उस दफ्तर में जाइए, वहां आपके पाप पुण्य का हिसाब होगा और तब आपको टिकट मिलेगा। भगत जी उसे ठेल कर आगे बढ़ने लगे। तभी चौकीदार एकदम पहाड़ सरीखा हो गया और उसने उन्हें उठाकर दफ्तर की सीढ़ी पर खड़ा कर दिया।
भगत जी दफ्तर में पहुंचे। वहां कोई बड़ा देवता फाइलें लिए बैठा था। भगत जी ने हाथ जोड़कर कहा, आहा, मैं पहचान गया, भगवान कार्तिकेय विराजे हैं। फाइल से सिर उठा के उसने कहा, मैं कार्तिकेय नहीं हूं, झूठी चापलूसी मत करो। जीवन भर वहां तो कुकर्म करते रहे हो और यहां आकर हें हें करते हो। नाम बताओ। भगत जी ने नाम बताया, धाम बताया। उस अधिकारी ने कहा कि तुम्हारा मामला तो बड़ा पेचीदा है, हम अभी तक तय नहीं कर पाए कि तुम्हें स्वर्ग दें या नरक। तुम्हारा फैसला खुद भगवान करेंगे। भगत जी ने कहा, मेरा मामला तो बिल्कुल सीधा है। मैं सोलह आने धार्मिक आदमी हूं, नियम से रोज भगवान की भजन करता था, कभी झूठ नहीं बोला, कभी चोरी नहीं की। मंदिर में इतनी स्त्रियां आती थीं, पर मैं सबको माता समान समझता था। मैंने कभी कोई पाप नहीं किया। मुझे तो आंख मूंद कर आप स्वर्ग भेज सकते हैं। अधिकारी ने कहा, भगत जी, आपका मामला उतना सीधा नहीं है जितना आप समझ रहे हैं। परमात्मा खुद उसमें दिलचस्पी ले रहे हैं। आपको मैं उनके सामने हाजिर कर देता हूं। एक चपरासी भगत जी को भगवान के दरबार में ले गया। भगत जी ने रास्ते में ही स्तुति शुरू कर दी। जब वो भगवान के सामने पहुंचे तो बड़े जोर जोर से भजन गाने लगे। हम भगतन के भगत हमारे, सुन अर्जुन प्रतिज्ञा मेरी, यह व्रत टरे नटारे। भजन पूरा करके गदगद वाणी में बोले, आहा, जन्म जन्मांतर की मनोकामना आज पूर्ण हुई है। प्रभु, अपूर्व है रूप आपका। जितनी फोटो आपके संसार में चल रही है उसमें से किसी से नहीं मिलता आपका चेहरा। भगवान स्तुति से बोर हो रहे थे, रुखाई से बोले, अच्छा ठीक है, अब क्या चाहते हो बोलो। भगत जी ने निवेदन किया, भगवान आपसे क्या छिपा है, आप तो सबकी मनोकामना जानते हैं। कहा है, राम झरोखा बैठ के सबका मुजरा ले, जाकी जैसी चाकरी ताको तैसा दे। प्रभु मुझे स्वर्ग में कोई अच्छी सी जगह दिला दीजिए। प्रभु ने कहा, तुमने ऐसा क्या किया है जो तुम्हें स्वर्ग मिले? भगत जी को इस प्रश्न से चोट लगी। जिसके लिए इतना किया वही पूछता है कि तुमने ऐसा क्या किया। भगवान पर क्रोध करने से क्या फायदा? यह सोचकर भगत जी गुस्सा पी गए। दीन भाव से बोले, मैं रोज आपका भजन करता रहा। भगवान ने पूछा, लेकिन लाउड स्पीकर क्यों लगाते थे? भगत जी सहज भाव से बोले, उधर सभी लाउड स्पीकर लगाते हैं प्रभु। सिनेमा वाला, मिठाई वाला, काजल बेचने वाला, सभी तो उसका उपयोग करते हैं, तो मैंने भी कर लिया। भगवान ने कहा, वो तो अपनी चीज का विज्ञापन करते हैं, तुम क्या मेरा विज्ञापन करते थे? मैं क्या कोई बिकाऊ माल हूं? भगत जी सन्न रह गए। सोचा, भगवान होकर कैसी बातें करते हैं।
भगवान ने फिर पूछा, तुम मुझे अंतर्यामी मानते हो ना? भगत जी ने कहा, हाँ प्रभु। भगवान ने कहा, फिर अंतर्यामी को सुनाने के लिए लाउड स्पीकर क्यों लगाते थे? क्या मैं बहरा हूँ? यहाँ सभी देवी देवता मेरी हँसी उड़ाते हैं। मेरी पत्नी मजाक करती है कि यह भगत तुम्हें बहरा समझता है। भगत जी जवाब नहीं दे सके। भगवान को तब और गुस्सा आया। कहने लगे, तुमने कई साल तक सारे मोहल्ले के लोगों को तंग किया। तुम्हारे कोलाहल के मारे वो न काम कर सकते थे, न चैन से बैठ सकते थे और न सो सकते थे। उनमें से आधे तो मुझसे घृणा करने लगे हैं। सोचते हैं अगर भगवान न होता तो यह भगत इतना हल्ला नहीं मचाता। तुमने मुझे कितना बदनाम कर दिया। भगत ने साहस बटोर कर कहा, भगवाना, आपका नाम लोगों के कानों में जाता था। यह तो उनके लिए अच्छा ही था, उन्हें अनायास पुण्य मिल जाता था। भगवान को भगत की मूर्खता पर तरस आया। बोले, पता नहीं यह परंपरा कैसे चली कि भक्त का मूर्ख होना जरूरी है। और किसने तुमसे कहा कि मैं चापलूसी पसंद करता हूँ? क्या यह समझते हो कि तुम मेरी स्तुति करोगे और मैं किसी बेवकूफ अफसर की तरह खुश हो जाऊँगा? मैं इतना बेवकूफ नहीं हूँ भगत जी कि तुम जैसे मूर्ख मुझे चला लें। मैं चापलूसी से खुश नहीं होता, मैं कर्म देखता हूँ। भगत जी ने कहा, भगवान, मैंने कभी कोई कुकर्म नहीं किया। भगवान हंसे, कहने लगे, भक्त तुमने आदमियों की हत्या की है, उधर की अदालत से तो बच गए पर यहाँ नहीं बच सकते। भगत जी का धीरज अब छूट गया। वो भगवान से अपनी नीयत के बारे में शंकालु हो उठे। सोचने लगे, ये भगवान होकर झूठ बोलता है। जरा तैश में कहा, आपको झूठ बोलना शोभा नहीं देता। मैंने किसी आदमी की जान नहीं ली। अभी तक मैं सहता गया, पर इस झूठे आरोप को मैं सहन नहीं कर सकता। आप सिद्ध करिए कि मैंने हत्या की है। भगवान ने कहा कि मैं फिर कहता हूँ, तुम हत्यारे हो, अभी प्रमाण देता हूँ। भगवान ने एक अधेड़ उम्र के आदमी को बुलाया। भगत से पूछा, इसे पहचानते हो? हाँ, ये मेरे मोहल्ले के रमानाथ मास्टर हैं, पिछले ही साल बीमारी से मरा था। भगत जी ने विश्वास से कहा। भगवान बोले, बीमारी से नहीं, तुम्हारे भजन से मरा है, तुम्हारे लाउड स्पीकर से मरा है। रमानाथ, तुम्हारी मृत्यु क्यों हुई? रमानाथ ने कहा, प्रभु मैं बीमार था, डॉक्टर ने कहा कि तुम्हें पूरी तरह से नींद और आराम मिलनी चाहिए, पर भगत जी के लाउड स्पीकर पर अखंड कीर्तन के मारे मैं सो नहीं सका, आराम नहीं कर सका। दूसरे दिन मेरी हालत बिगड़ गई और चौथे दिन मैं मर गया। भगत सुनकर घबरा उठे। तभी एक बीस इक्कीस साल का लड़का बुलाया गया। उससे पूछा, सुरेंद्र तुम कैसे मरे?
मैंने आत्महत्या कर ली थी। आत्महत्या क्यों कर ली? भगवान ने पूछा। <clears throat> Surendra ने कहा, मैं परीक्षा में फेल हो गया था। परीक्षा में क्यों फेल हो गए थे? भगत जी के लाउड स्पीकर के कारण मैं पढ़ नहीं सका। मेरा घर मंदिर के पास ही है ना। भगत जी को याद आया कि इस लड़के ने उनसे प्रार्थना की थी कि कम से कम परीक्षा के दिनों में लाउड स्पीकर मत लगाइए। भगवान ने कठोरता से कहा, तुम्हारे पापों को देखते हुए मैं तुम्हें नरक में डालने का आदेश देता हूं। भगत जी ने भागने की बहुत कोशिश की, पर नरक के डरावने दूतों ने उन्हें पकड़ लिया। अब भगत जी, जिन्हें हम धर्मात्मा समझते थे, नरक भोग रहे हैं। दोस्तों, उम्मीद है कि आज की कहानी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। कृपया हमारे वीडियोस को लाइक, शेयर और कमेंट करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और हाँ, लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएं।